तो ये दोस्तों मेरे पास Realme C21y latest smartphone, ये देख सकते हैं पीछे Camera है ट्रिपल रियर, और आपको इसी स्मार्टफोन की कुछ Camera के सेटिंग्स आपको बताने वाला हूँ। तो आप देखना दोस्तों इस वीडियो को एंड तक। आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे ना, अपने बहुत ही बेहतरीन सेटिंग्स आप कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना इस वीडियो को, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले ओपन करते हैं Camera ऐप को। आप Camera ऐप ओपन करेंगे सबसे पहले तो यहाँ पर आपको एग्री करना पड़ता है और विल यूजिंग द ऐप इस पर आप क्लिक करना पड़ता है और, और स्टार्ट कैप्चर पर आपको क्लिक करना पड़ता है। उसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलता है वीडियो मोड। तो चलिए यहाँ पर एक कंकर ले लेते हैं यहाँ पर सामने। तो ये वीडियो मोड होता है दोस्तों, कम से कम आप वीडियो मोड में कर सकते हैं फोर एक्स जूम करके आप वीडियोस रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर एक फ्लैश लाइट का आइकन दिखता होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट फ्लैश लाइट वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही ऑन हो जाएगी। वापस से क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाएगी और बस आप यहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको दिखता होगा कैप्चर। कैप्चर मतलब फोटोज, आप ये फोटो का मेन मोड होता है ना, ये है कैप्चर का, ये फोटोज का मेन मोड। और यहाँ पर आप कम से कम कर सकते हैं फोर एक्स जूम करके फोटोज क्लिक कर सकते हैं इस फोन में, C21y स्मार्टफोन में। और उसके अलावा यहाँ पर आप इस पर हम दो बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरह से फोटो क्लिक करते वक्त यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। ये जो येलो कलर में आना चाहिए, जो मार्क दिख रहा है ना आपको, येलो कलर में आना चाहिए तभी यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। उसके अलावा यहाँ पर एच डी आर ऑफ होता है, यहाँ से इसको ऑन करना है एच डी आर को। उसके अलावा यहाँ पर एक फेस का आइकन दिखता होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो अपने फेस को आप स्मूथनेस वगैरह कर सकते हैं, स्मूथ वगैरह करके आप यहाँ पर फोटोज वगैरह क्लिक कर सकते हैं, स्किन टोन कर सकते हैं, स्मूथ कर सकते हैं और ब्यूटी वगैरह सब कुछ यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं, स्लिम कर सकते हैं, लिप्स वगैरह, आपको बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। और चलिए यहाँ पर इसकी कैपेसिटी को भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जीरो से लेकर पाँच तक आप कैपेसिटी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं फिलहाल इसी स्मार्टफोन में। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट पोर्ट्रेट मोड। ये क्या है, बैकग्राउंड ब्लर करके आप फोटोज क्लिक करना चाहे तो यहाँ पर बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटोज क्लिक कर सकते हैं इस पोर्ट्रेट मोड में आकर। और आप एफ नाइन पॉइंट फाइव से लेकर आप एफ सिक्सटीन तक इसके एपर्चर को कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप जितना चाहे उतना कम एपर्चर कर लेना दोस्तों। आप जितना चाहे उतना कम एपर्चर करेंगे तो ज़्यादा ब्लर होगा, आप ज़्यादा एपर्चर रखेंगे तो कम ब्लर होगा दोस्तों, इस तरह से होता है। अब ब्लर ज़्यादा होना चाहिए बैकग्राउंड तो इसको कम कर लेना, अपने हिसाब से आप यहाँ पर सेट करके रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों और आ, मोर में आना है। मोर में आने के बाद यहाँ पर आपको फिल्टर्स मिलते हैं। यहाँ पर ये रहा फिल्टर, और चलिए यहाँ पर जो फिल्टर आपको अच्छा लगे, यहाँ पर फिल्टर का एक अलग ही मोड आपको मिलता है। यहाँ पर जो फिल्टर अच्छा लगे वो फिल्टर पर आप क्लिक करके मतलब यहाँ पर सेट करके उसको फोटोज वगैरह क्लिक कर सकते हैं। और इसकी कैपेसिटी को आप कम ज़्यादा वगैरह फिलहाल यहाँ से नहीं कर सकते। और यहाँ पर आप कम से कम फोर एक्स जूम करके फिल्टर्स में भी फोटोज क्लिक कर सकते हैं फिलहाल। और नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर उसी मोड में आने के बाद यहाँ पर पैनोरमा भी आपको मिलता है। ये क्या है, बहुत ही बड़ा प्लेस है। आप एक ही फोटो में पूरे प्लेस को कवर करना चाहते हैं, मतलब पूरे प्लेस का एक ही फोटो में आप फोटो क्लिक करना चाहते हैं, तो इस तरह से आप करके यहाँ से इसको ऑन करके इस पर क्लिक करके यहाँ पर पूरे प्लेस को आप दिखाएंगे तो क्या होता है दोस्तों, एक ही फोटो में पूरा प्लेस कवर हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं फिलहाल।
इस तरह से आप यहाँ पर बड़े प्लेस को एक ही फोटो में पूरा कवर कर सकते हैं फिलहाल। तो चलिए नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर इसी मोड में आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है और माइक्रो मोड। ये माइक्रो मोड क्या होता है, आप कोई भी चीज को एकदम सामने लेकर जाकर डिटेल्स में देख सकते हैं। आप नॉर्मल मोड में आकर कोई भी चीज के सामने लेकर जाएंगे तो ब्लर दिखेगा। आप यहाँ पर माइक्रो मोड के माइक्रो मोड में आएंगे, कोई भी चीज के सामने लेकर जाएंगे तो ब्लर नहीं दिखेगा, डिटेल्स में दिखेगा, क्लियर दिखेगा पूरा। और यहाँ पर जूम भी आप कर सकते हैं फोर एक्स तक माइक्रो मोड में भी। नेक्स्ट आने के बाद यहाँ पर मोर में आप यहाँ पर नाइट प्रो भी आपको मिलता है। ये रहा नाइट मोड। नाइट मोड में भी आप यहाँ पर कम से कम फोर एक्स जूम कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर मोर में आने के बाद स्लो मोड भी आपको यहाँ पर मिल जाता है दोस्तों। स्लो मोशन आप वीडियो से रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो ये भी आप यहाँ पर कर सकते हैं इसी C21y smartphone में। तो चलिए यहाँ पर स्लो मोशन भी आप कर लेना। और उसके अलावा यहाँ पर कैप्चर मोड में आते हैं, सेटिंग का आइकन दिखता होगा, सेटिंग में आते हैं। आने के बाद यहाँ पर देखते हैं स्टोरेज पार्ट है। अब मान लो कि आप एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगा कर रखे हैं तो फोन और एक्स्ट्रा मेमोरी बता देगा। आप यहाँ पर जो फोटोज क्लिक कर रहे हैं वो एक्स्ट्रा मेमोरी में जाना चाहिए, तो फोन को अनटिक करके यहाँ पर आप एक्स्ट्रा मेमोरी करेंगे तो फोटोज क्लिक करने के बाद वो एक्स्ट्रा मेमोरी में जाएंगे, ना कि फोन मेमोरी में जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर उसके ठीक नीचे यहाँ पर दिखता होगा वॉल्यूम की फंक्शन है, ये शूटर है, जूम है और वॉल्यूम है। आप Camera ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करने के बाद शूटर मतलब फोटो क्लिक होना चाहिए या जूम होना चाहिए या वॉल्यूम ज़्यादा होना चाहिए, वो यहाँ पर आप फिलहाल कर सकते हैं। जो आपको अच्छा लगे वो कर लेना। बैक आने के बाद यहाँ पर देखते हैं Camera साउंड, इसको ऑफ करना चाहे तो ऑफ कर सकते हैं, ऑन करना चाहे तो ऑन कर सकते हैं। ये क्या है आपको मैं बताता हूँ। अब मान लो कि आप फोटोज क्लिक कर रहे हैं तो साउंड आना चाहिए, नहीं आना चाहिए तो ऑन कर लेना, नहीं तो ऑफ कर सकते हैं। उसके ठीक नीचे दिख रहा है यहाँ पर फिंगरप्रिंट शूटर है। ये क्या है, आ, आप Camera ऐप ओपन करके यहाँ पर फिंगरप्रिंट को टच करेंगे तो फोटो क्लिक हो जाएगा। आप फिंगरप्रिंट से यहाँ पर फिलहाल फोटोज क्लिक कर सकते हैं। ऐसे इसको ऑन करेंगे तो ऑफ करेंगे तो ऑफ भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। सेव लोकेशन पर क्लिक करके लोकेशन भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पिक्चर साइज मतलब जो फोटो आप क्लिक कर रहे हैं उसका साइज कैसे आना चाहिए दोस्तों, एकदम इस तरह से लंबा आना चाहिए या इतना आना चाहिए वन बाय वन या सिक्सटीन बाय नाइन, जैसे आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पर फिलहाल कर लेना, फोटो का साइज सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर आते हैं बैक, यहाँ पर देखते हैं ऐड लोगो वाटरमार्क है। ये क्या है आपको मैं बताता हूँ। ऐड लोगो वाटरमार्क है ना, आप कौन से फोन में फोटो क्लिक किया है वो फोटो के कॉर्नर में बता देगा दोस्तों फोन का मॉडल वाटरमार्क। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं ऐड टाइम वाटरमार्क, मतलब आप किस डेट पर किस टाइम पर फोटो क्लिक किया है वो फोटो के कॉर्नर में टाइम भी बता देगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों काउंट डाउन ड्यूरेशन है। ये क्या है, आप तीन सेकंड कर सकते हैं और दस सेकंड भी कर सकते हैं। आप तीन सेकंड करेंगे तो फोटो क्लिक करते वक्त इस तरह से तीन सेकंड का टाइम आएगा, उसके बाद फोटो क्लिक हो जाएगा। आप दस सेकंड का भी इस तरह से फिलहाल कर सकते हैं। उसके बाद जाएंगे सेटिंग में और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, और इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ग्रेड कर सकते हैं। आप ग्रेड करेंगे तो हैशटैग की तरह लाइन्स आपको दिखेंगे यहाँ पर। Camera ऐप ओपन करने के बाद में ये लाइंस को देखकर आप पहचान सकते हैं फोन को कितना सीधा पकड़ा है और ये सब कुछ आप यहाँ पर फिलहाल देख सकते हैं। वापस सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आना और नीचे यहाँ पर फेस डिटेक्ट मतलब आप चार लोग खड़े हैं तो इस तरह से Camera पकड़े तो फेस के ऊपर डिटेक्ट करेगा, फेस को फोकस करेगा। यहाँ पर आएंगे दोस्तों और नीचे यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर स्माइल शूटर है, इसको भी ऑन कर लेना। आप हंसेंगे तो फोटो क्लिक हो जाएगा फिलहाल। तो चलिए, और इसके अलावा और कुछ खास फीचर नहीं, इसको भी ऑन कर लेना। और टच फोटोग्राफी इसको भी ऑन कर लेना। इसको ऑन करेंगे तो इस तरह से फोटो क्लिक करने के बाद, मतलब कहीं भी टच करने के बाद ही फोटो क्लिक हो जाता है। तो चलिए, और ये थे दोस्तों कुछ सेटिंग इसी Realme C21y smartphone के। और आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, मतलब कुछ फेल कर दिया सेटिंग, तो वापस इस सेटिंग में आकर नीचे आकर रिस्टोर डिफॉल्ट पर हम क्लिक करेंगे और डन करेंगे तो क्या होता है, जैसे नया स्मार्टफोन लेने के बाद जैसे सेटिंग थी उसी तरह वापस से सेटिंग हो जाएगी। वापस से एक और बार वीडियो देखकर आप वापस से सेटिंग्स कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे आपने देख लिया होगा इसी Realme C21y smartphone के कुछ Camera के सेटिंग्स। जी हाँ, अगर आपको इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks hidden features देखना है तो उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप उस वीडियो को देखकर बहुत ही इंटरेस्टिंग और औसम तरीके से यूज कर सकते हैं इसी c21y smartphone को। तो चलिए लिंक पर क्लिक करके देख लीजिए वीडियो, और यहाँ पर भी दिख रहा है वो वीडियो, यहाँ पर क्लिक करके देख लीजिए।